Hello students and welcome back. आज के क्लास में हम लोग कंटिन्यू करेंगे अपना जो ड्यूटीज़ ऑफ बेलर हम लोग पढ़ लिए थे, अब हम स्टार्ट करेंगे ड्यूटीज़ ऑफ बेली। ठीक है, जो भी बच्चा पिछला वीडियोस नहीं देखा है बेलमेंट का, बेलमेंट का दो या तीन वीडियो अभी तक अपलोड हुआ था, तो वो वीडियोस पहले देख लो तुम, तब ये वीडियो तुमको ज़्यादा क्लियर होगा, क्योंकि तुमको पता ही नहीं होगा अभी बेलर क्या है, बेली क्या है, वो सब इनिशियल जो बेसिक का क्लास है उसमें पढ़ाया गया है। ठीक है, देखना नेक्स्ट अभी हम लोग इसमें ड्यूटीज़ ऑफ बेली पढ़ेंगे, फिर उसके बाद राइट्स है, rights of bailor and rights of bailee. ठीक है, देखना पहला बेली याद है कौन था? बेली वो व्यक्ति है जिसको हम सामान दिए हैं। जैसे वो बाइक रिपेयर कराने वाला एग्जाम्पल दिया था ना, जैसे मिस्टर ए जो है बाइक रिपेयर कराने के लिए दिया है गैराज में। ठीक है, तो यहाँ पे मिस्टर ए क्या है, Mister A is the bailor, Mister A bailor है। ठीक है, और ये जो गैराज वाला है जिसको दिया गया है सामान, वो कौन है? वो है बेली। ठीक है, देखना, in all cases of bailment the bailee is bound to take as much care of the goods bailed to him as a man of ordinary prudence would. मतलब बेली को सामान का ध्यान रखना है जैसे एक नॉर्मल व्यक्ति रखता, ठीक उसी तरह। Under similar circumstances take care of his own goods of the same bulk, quantity and value as the goods bailed. मतलब जिस तरीके से वो अपने सामान का ध्यान रखता, अपने सामान को ठीक से रखता, ठीक उसी तरह जो सामान उसको बेल्ड किया गया है बेलर के द्वारा, वो सामान का भी उसी तरीके से ख्याल रखेगा। बेसिकली सामान को अपना समझ के रखेगा। जैसे बेलर दिया है बेली को, लेकिन बेली का क्या ड्यूटी है कि जिस तरीके से वो अपने सामान को रखता है, जो रीजनेबल केयर करता है, ठीक उसी तरह इसके सामान को भी रखे, ऐसे नहीं कि फेंक देगा सामान कहीं पर भी, है ना। Example, if X bail his ornaments to Y, Y keeps these ornaments in his own locker at his house along with his own ornaments, and if all the ornaments are lost, stolen in a riot, Y will not, Y will not be responsible for the loss to X. बोला कि X सामान दिया था Y को, ऑर्नामेंट्स दिया था, और Y उस ऑर्नामेंट को लॉकर में रखा था, ठीक उसी तरह जैसे वो अपना, अपना ऑर्नामेंट्स को लॉकर में रखता है, तो X का ऑर्नामेंट्स को भी वो लॉकर में रखा था, और चोरी हो गया, लूटपाट हो गया और सब चोरी हो गया, तो क्या Y लायबल होगा? The answer is no, Y liable अभी नहीं होगा। लेकिन if on the other hand X अगर बोला था Y को कि बैंक में रखने, If X instruct Y to keep them in a bank locker but Y keeps them in his residence, then Y would be liable, Y responsible होगा इस बार। जबकि X उसको बोला था कि तू सामान कहाँ रखना, तो सामान बैंक में रखना, लॉकर में, लेकिन Y क्या किया, अपने घर के लॉकर में रखा उसको और फिर वो चोरी हो गया। तो कौन लायबल होगा इस बार? इस बार Y लायबल रहेगा। ठीक है, तो बेसिकली पॉइंट इतना सा बात बताना चाहता है कि जैसे एक ऑर्डिनरी मैन अपने सामान का ध्यान रखता है, बेली का भी ये ड्यूटी बनता है कि उसी तरीके से सामान का ध्यान रखे। अगर सामान डिस्ट्रॉय होता है तो बेली लायबल नहीं होगा, अगर वो रीजनेबल केयर किया है तो। लेकिन अगर वो रीजनेबल केयर नहीं लिया है तो वो लायबल होगा फिर। ठीक है, नेक्स्ट एग्जाम्पल 10 देखते हैं ये वाला। A deposited his goods in B's warehouse on account of unprecedented floods. A part of the goods were damaged. It was held that B is not liable for the loss. B क्यों लॉस के लिए लायबल होगा? A तो वेयरहाउस में रखा, अब फ्लड आ गया, फ्लड किसी के हाथ का बात थोड़ी है, क्या B की गलती के वजह से हुआ है नुकसान? The answer is no, B के गलती के वजह से नुकसान नहीं हुआ है। तो जब B की गलती के वजह से नुकसान नहीं हुआ है, then B will not be liable, B liable नहीं होगा। ठीक है, exception, Bailee were not liable for the loss of thing bailed. The bailee in the absence of any special contract is not responsible for the losses, destructions and deterioration of the thing bailed if he has taken reasonable care. Simple सा बात है कि अगर रीजनेबल केयर लिया है, जो केयर लेना चाहिए था, और उसके बाद भी अगर गुड्स डैमेज होता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है, तो उसके लिए बेली लायबल नहीं होगा। बेली कब लायबल होगा? जब बेली के गलती के वजह से नुकसान हुआ है तो उस केस में बेली लायबल रहेगा, और else the bailee is not liable. ठीक है, second, not to make inconsistent use of goods. इसका मतलब क्या है? अपने मन से गुड्स को कुछ इस तरीके से यूज नहीं करेगा जो कि अलाउड नहीं है, बेलर अलाउ नहीं किया है, तो उस गुड्स को यूज नहीं करेगा, है ना। जैसे कि बाइक वाला एग्जाम्पल था, बाइक दे दिए गैराज में ठीक कराने के लिए, तो क्या ये गैराज वाला बाइक को लेके घूमता रहेगा इधर उधर पूरा शहर? आंसर इज नो, वो घूम नहीं सकता है ना, क्योंकि हम उसको घूमने के लिए थोड़ी दिए, हम तो उसको ठीक करने के लिए दिए, तो ठीक करने के बाद वो वापस करेगा, ठीक होने के बाद लेके घूम नहीं सकता पूरा शहर। समझ में आ रहा? ये वही बात है। देखना, एज पर सेक्शन 154 If the bailee makes any use of the goods bailed which is not according to the terms and conditions of the bailment, he is liable, उसको पैसा देना पड़ेगा, he is liable to compensate the bailer for any loss or destruction of goods. मतलब अगर जो चीज के लिए काम के लिए दिया गया है उसी काम में उसको यूज कर सकता है और कोई अपने मन से उसको कोई और जगह यूज नहीं कर सकता, और अगर यूज करता है तो कुछ नुकसान होता है तो फिर भरपाई करना पड़ेगा, ठीक है। Example, A lends a horse to B for his own riding only, खुद के राइडिंग के लिए दिया था खाली। B allows C, a member of his family, to ride the horse. C rides with care, but the horse accidentally fails, falls and is injured. B is liable to make compensation to A for the injury done to the horse. देखो यहाँ पे हॉर्स गिर गया और चोट लग गया, लेकिन किसी का गलती है नहीं इसमें, लेकिन बी को तो बोला गया था कि तू अकेले तू ही चलाएगा सिर्फ, लेकिन सी को दिया वो हॉर्स राइड करने, इसी वजह से अब बी लायबल हो जाएगा। और एल्स अगर बी चला रहा होता और हॉर्स गिर जाता और नुकसान हो जाता तो कोई भी लायबल नहीं होता, लेकिन यहाँ पर बी को बोले थे कि तुम सिर्फ राइड कर सकते हो, लेकिन सी को दे दिया वो। अब सी जब चला रहा था, जब राइड कर रहा था, तब वो गिरा और चोट लगा, तो अब सी लायबल होगा यहाँ पर, है ना। तो सिंपल सा बात है, जिस पर्पस के लिए यूज करने के लिए दिया हुआ है सिर्फ उसी पर्पस के लिए यूज हो सकता है, और कोई पर्पस के लिए अगर यूज हो रहा है और कुछ लॉस या डैमेज होता है तो फिर वो लायबल होगा उसमें, ठीक है। नेक्स्ट, एक, एक दो और एग्जांपल दिया हुआ है, ठीक है, देखना। A hires a horse in Kolkata from B expressly to march with to march to Varanasi. A ride with due care, due care, but marches to Cuttack instead. <laughs> Varanasi जाना था, कटक निकल लिया, है ना। The horse accidentally falls and is injured. A is liable to make compensation to B for the injury to the horse. ठीक है, क्योंकि अलग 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 डायरेक्शन में गया ना, वाराणसी का बात होता तो कटक चल गया, है ना, तो लायबल होगा। Next, A lends to B a horse for his own riding. B gives the horse to C for riding. The contract is voidable, मतलब ए चाहे तो CONTRACT को कैंसिल कर सकता है, ठीक है। तो सेम टाइप के एग्जांपल्स हैं, आई होप क्लियर हो गया होगा, है ना। नेक्स्ट, जो तीसरा ड्यूटी बनता है बेली का, not to mix the goods with his own goods, अपने खुद के गुड्स के साथ मिक्स, बेलमेंट का गुड्स को मिक्स ना करे, ठीक है। देखना, If the bailee mix the goods baled with his own goods with the consent of the bailor, bailor से पूछकर, both the parties shall have an interest in the proportion of their respective share in the mixture thus produced. बोला कि जो मिक्सचर प्रोड्यूस होगा, बेली अपना सामान मिला दिया, बेलर अपना सामान मिला दिया, तो इसमें दोनों का हिस्सा रहेगा, ठीक है। If the bailee without the consent, बिना पूछे, mixes the goods baled with his own goods and the goods can be separated or divided, the property in the goods remains in the parties respectively, but the bailee is bound to bear the expenses of separation or division and any damage arising from the mixture. मतलब दोनों को मिक्स कर दिया, दोनों सामान को विदाउट द कंसर्न, ठीक है। और अगर दोनों सामान अलग-अलग हो सकता है तो हम अलग-अलग कर देंगे, लेकिन ये जो अलग-अलग करने में जो खर्चा आएगा या कोई प्रकार का लॉस होगा तो वो कौन बियर करेगा? That will be borne by the bailee, क्योंकि बेली मिलाया है, बेली मिक्स किया है सामान बेलर के परमिशन के बिना, ठीक है। Third, if the bailee without the consent of the bailor mixes the goods of the bailor with his own goods in such manner that it is impossible to separate the goods. इस बार क्या हुआ, मिक्स तो कर दिया लेकिन इस बार अलग-अलग करना इम्पॉसिबल है, दोनों सामान को मिक्स कर दिया है और ये अलग-अलग और नहीं हो सकता है, ठीक है। And to deliver them back, the bailor is entitled to be compensated by the bailee for the loss. Bailor जो भी नुकसान हुआ है बेलर को, बेलर वो पैसा क्लेम कर सकता है, किससे? बेली से, ठीक है। तो पहला है अगर परमिशन के बाद मिलाया है तो ठीक है, दोनों का हिस्सा रहेगा उसमें। परमिशन के बिना मिलाया है लेकिन अलग-अलग हो सकता है तो कर लो अलग-अलग, है ना, जो भी खर्चा होगा बेली देख लेगा। थर्ड वन, कंसेंट के बिना मिलाया है एंड अलग-अलग नहीं हो सकता तो वो केस में फिर बेलर को जो भी नुकसान हुआ है बेली वो पैसा देगा, ठीक है। Next, return the goods. It is the duty of the bailee to return और deliver according to the bailor's direction the goods baled without demand as soon as the time for which they are baled has expired. मतलब जितना दिन के लिए दिया गया है उतना दिन जब पूरा हो जाता है तो बेली का ड्यूटी बनता है कि वो सामान किसको वापस कर देगा, बेलर को, ठीक है।
If by default of the bailee the goods are not returned, delivered or tendered at the proper time, he is responsible to the bailor for any loss. कोई भी नुकसान अगर होगा बेलर को तो बेली लायबल रहेगा। क्लियर है इतना? तो इसका मतलब बेली का ड्यूटी बनता है कि टाइमली गुड्स को रिटर्न करेगा, और अगर रिटर्न नहीं करता है टाइमली और उसके वजह से बेलर को कोई नुकसान होता है तो बेलर वो पैसा क्लेम कर सकता है किससे? बेली से। ठीक है, एक दो इजी इजी एग्जाम्पल बीच में मैं छोड़ा हूँ क्योंकि वो तुम खुद से पढ़ोगे तो आराम से हो जाएगा। ठीक है, next point number five, return and accretion from the goods. अगर गुड्स में कोई बढ़ोतरी होता है, कोई बढ़ता है गुड्स, बढ़ावा होता है, तो वो जो बढ़ावा है वो भी किसको मिलेगा? बेलर को मिलेगा। ये एग्जाम्पल समझ में आएगा तुमको, एग्जाम्पल देखना, ठीक है, डायरेक्ट बहुत ईजी है। A leaves a cow in the custody of B, ठीक है, the cow gives birth to a calf. तो अब क्वेश्चन है कि काल्फ किसका होगा, ठीक है, काउ तो ठीक है ए का है, व्हाट अबाउट द काल्फ? तो द आंसर इज क्योंकि cow belongs to the bailor, that simply means calf will also belong to the bailor. ठीक है, तो कोई भी गुड्स में एक्रिएशन होता है, कोई भी बढ़ोतरी होता है, बढ़ावा होता है गुड्स में, तो वो सामान भी वापस मिलेगा। ठीक है, B is bound to deliver the calf along with the cow to the A. ठीक है, तो काउ तो वापस करेगा ही, साथ में काउ का बच्चा काल्फ उसको भी वापस करना पड़ेगा। क्लियर है? Next, not to set up adverse title. ये कुछ खास ऐसे है नहीं, ठीक है। Bailee must not set up a title. Title मतलब याद है ओनरशिप, है ना। Title adverse to that of the bailor. He must hold the goods on behalf of and for the bailor. He cannot deny, deny the title of the bailor. हम कभी भी बेलर का ओनरशिप डिनाई नहीं कर सकते, क्योंकि मालिक कौन है गुड्स का? गुड्स का मालिक तो बेलर ही है, है ना। तो not to set up adverse title मतलब गुड्स भले ही बेली के पास हो, लेकिन बेली ये नहीं बोल सकता कि सामान मेरा है। वो हमेशा यही बोलेगा कि सामान किसका है, सामान बेलर का है। क्लियर है? This is all about the duties of bailee. ठीक है, तो हम लोग क्या-क्या पढ़ लिए हैं अभी तक? हम अभी तक पढ़े हैं duties of bailor and duties of bailee, ये दो पॉइंट पढ़ लिए हैं। ठीक है, अब इसी के जैसा दो पॉइंट और है जो तुमको खुद से पढ़ना है नोट्स में से, जो कि सिमिलर है। ड्यूटीज ऑफ बेलर जो है वो किससे सेम है? उल्टा, राइट्स ऑफ बेली, ये दोनों एक ही चीज है। ठीक है, और जो ड्यूटीज ऑफ बेली है वो किसके जैसा है? राइट्स ऑफ bailor. समझ में आ रहा है? तो जो इसका राइट्स है उसका ड्यूटी है, जो उसका ड्यूटी है इसका राइट्स है। क्लियर है? तो ये देख लेना, rights of bailor same same है और राइट्स ऑफ बेली। ठीक है, ये दो टॉपिक खुद से पढ़ना है, नोट्स डाल दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन में, बहुत इजी है, खुद से पढ़ के देखना, तुमको आराम से समझ में आएगा। एक छोटा सा होमवर्क पहली बार दे रहा हूँ तुमको, कुछ होमवर्क जो तुमको करना है, ठीक है। कमेंट में मुझे बताना कि तुमको समझ में आ रहा है या नहीं, कौन सा पॉइंट अगर नहीं समझ में आएगा तो वो भी, वो भी तुम कमेंट करके बताओ, मैं वहाँ पे तुमको डिस्क्राइब करूँगा उसको, ठीक है। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, कमेंट करके बताना, शेयर करना दोस्तों के साथ, ताकि मैक्सिमम से मैक्सिमम लोग ये जो फ्री bcom है इसका फ़ायदा उठा सकें, ठीक है। Thank you.